भारती रेलवे की न्यू भावपूर न्यू घूलजा डेडिकेटिड फ्रेट कॉरिडोर के बाद प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी देश को एक और फ्रेट कॉरिडोर समर्पित करने जा रहे हैं हर्याना और राजस्थान को जोडने वाली वेस्टन डेडिकेटिड फ्रेट कॉरिडोर यानि WDFC 306 किलोमेटर लंबी है जो न्यू रिवाडी से न्यू मंदार खंड तक जाएगी पिये मोधी आज इस परियोजनक अउध घाटन करेंगे इसके साथ ही अटेली से न्यू किश न्यू बदार खंड परियोजना हर्याना में करीब 89 किलोमेटर और राजस्थान में करीब 227 किलोमेटर कवर करेगी इसमें 9 नव निर्मित DFC स्टेशन शामिल है जिन में से न्यू डबला, न्यू भगेगा, न्यू श्री माधोपुर, न्यू पचार मलिकपुर, न्यू सकुन और न्यू किशनगर क्रॉसिंग स्टेशन है जबकि अन्य तीन रिवाडी, न्यू अटेली और न्यू फुलेरा जंक्षन स्टेशन है इस फ्रेट कोरिडोर की शुरू होने से राजिस्थान और हर्याना के रिवाडी मानिसर, नानौर फुलेरा और किशनगर इलाके में स्थित विभिन उद्योगों को लाब होगा और ये काठुवास में स्थित कॉनकोर के कंटेनर डीपो के बहतर इस्तिमाल को भी संभव बन ये दुनिया के पहली डबल स्टाक कंटेनर ट्रेन होगी जिसे RDSO के वैगन विभाग ने डिजाइन किया है कंटेनर इकाईयों के लिहास से इस फ्रेट कोरिडोर पर एक लॉंग होल डबल स्टाक कंटेनर ट्रेन में जुड़े ये वैगन भारती रेलवे की वरतमान शमता के तुनला में चार गुना जादा कंटेनर इकाईयों को ढो सकते हैं। के तमाम बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें टीवी नाइन भारतवर्श।